हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। Patel coaching में आपका स्वागत है। अभी हम लोग सूरदास के पद class 10 से MCQ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है term 1 के लिए, उसको सॉल्व करेंगे और अच्छे से समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि उद्धव कृष्ण का कौन सा संदेश लेकर आए थे? तो देखिए, जो गोपियाँ थीं वो कृष्ण के भक्ति में डूबी हुई थीं, तो उनको उद्धव जो है ना योग संदेश देना चाहते थे। उनके अनुसार जो भक्ति है ये बेकार है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? तो देखिए, अगर आप सूरदास के पद को पढ़ेंगे तो उसमें उद्धव के व्यवहार की तुलना जो है ना वो कमल के पत्ते से की गई है कि जिस प्रकार कमल के पत्ते पे पानी जो नहीं ठहरता है, उसी प्रकार उद्धव के ऊपर जो है श्री कृष्ण की भक्ति का जो पानी है ना वो नहीं ठहर रहा है, ऐसा गोपियों का कहना था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 है कि गोपियों को कृष्ण का व्यवहार कैसा प्रतीत होता है? तो देखिए, गोपियां जो है कृष्ण भक्ति में, कृष्ण प्रेम में डूबी हुई थी, लेकिन श्री कृष्ण जो है उनके पास नहीं आ रहे थे। तो इस कारण से गोपियों को कृष्ण का व्यवहार जो है ना काफ़ी निष्ठुर प्रतीत होता है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 पे। तो क्वेश्चन नंबर 4 है कि इनमें से किस पक्षी की तुलना गोपियों से की गई है? तो इसमें से जो हारिल पक्षी है ना उसकी तुलना जो है वो गोपियों से की गई है। ठीक है, ये सूरदास के पद में हम लोग पढ़े हुए हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, किसने प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया? तो देखिए, प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन तो श्री कृष्ण ने किया, क्योंकि गोपियाँ तो श्री कृष्ण से बहुत प्रेम करती थीं, लेकिन श्री कृष्ण जो है ना उनके पास नहीं आते थे। इस प्रकार से उन्होंने प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया। अब क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 पे ये है कि सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? तो सूरदास के अनुसार सच्चा राजधर्म जो है वो प्रजा का हित करना है। ठीक है, न तो प्रजा से कर लेना है, न नीति दूर करना है, न ही राज्य प्राप्त करना है। प्रजा का हित करना ही सच्चा राजधर्म है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 7 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है कि उद्धव को बड़भागी किसने कहा है? तो देखिए, उद्धव बड़भागी क्यों है? क्योंकि वो श्री कृष्ण के पास हमेशा रहते हैं और श्री कृष्ण के पास रहने का सौभाग्य जो है या बड़ा भाग्य उनको मिलता है। तो उद्धव को बड़ा भागी जो है ना गोपियों ने कहा है ना। ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 है कि प्रीति नदी किसके लिए प्रयोग किया गया है?
तो देखिए प्रीति नदी जो है ना वो न तो उद्धव के लिए प्रयोग किया गया है, न यशोदा के लिए, न नंद के लिए, वो श्री कृष्ण के लिए प्रयोग किया गया है, क्योंकि गोपियां जो है ना श्री कृष्ण के प्रेम के नदी में डूबी हुई थी, है ना, उनके प्रेम में डूबी हुई थी, इसलिए प्रीति नदी का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं कि गुड़ चाटी जियो पागी, इस पंक्ति में गुड़ अर्थात गुड़ किसे कहा गया है? तो जिस प्रकार जो चींटी होती है ना वो गुड़ में लपटी रहती है, गुड़ को चाटते रहती है, उसी प्रकार से गोपियां जो हैं श्री कृष्ण की भक्ति को, श्री कृष्ण की भक्ति में लीन है या श्री कृष्ण के प्रेम में लीन है, तो इसमें गुड़ जो है ना श्री कृष्ण के प्रेम को कहा गया है, तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है कि मन ही मन मांझ रही का अर्थ है। तो मन ही मन मांझ रही मतलब अपनी बात को किसी को नहीं बता पाना, तो ना तो मन की दृढ़ता होगा, ना मन का भेद होगा, ना मन का पाप होगा, मन की बात मन में ही रहना, इसको बोलते हैं मन ही मन मांझ रही। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं कि गोपियाँ कौन सी बात किसे बताना चाहती हैं। तो देखिए गोपियाँ जो है ना अपनी मन की बात को वो कृष्ण को बताना चाहती थी, ठीक है ना, क्योंकि वो केवल और केवल कृष्ण को ही याद करती थी, उसी के भक्ति में मग्न थी, इसीलिए मन की बात को कृष्ण को बताना चाहती थी। और ये तीनों ऑप्शन इसमें सही नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 12, उद्धव गोपियों को कौन सा संदेश देता है? तो उद्धव जो है ना गोपियों को योग साधना का संदेश देता है, है ना, ना तो भक्ति का देता है, ना मोक्ष प्राप्ति का देता है, ना प्रेम का देता है, योग साधना का देता है। गोपियां कड़वी ककड़ी किसे कहती हैं? चूंकि गोपियां जो है ना वो श्री कृष्ण की भक्ति में डूबी हुई थी, तो इसके कारण उद्धव द्वारा दिया गया जो योग संदेश है, है ना, ये उनके लिए कड़वी ककड़ी के भांति थी। तो गोपियां जो है कड़वी ककड़ी जो है उद्धव द्वारा दिए गए योग संदेश को बोलती हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है कि मन चक्री से क्या तात्पर्य है या क्या अभिप्राय है? तो न तो मन की चालाकी से इसका अभिप्राय है, न मन का चक्र से, न मन की स्थिरता से, बल्कि मन की अस्थिरता जो है ना इसी के लिए मन चक्री का प्रयोग किया गया है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं। सु तो व्याधि हमको ले आए, माने आप हमारे लिए व्याधि माने मुसीबत ले आए हैं। ये पंक्ति में व्याधि बोला गया है योग साधना को, है ना, क्योंकि वो श्री कृष्ण की भक्ति को ही जीवन का एक मार्ग मानती थी, इसलिए योग साधना जो है उनके लिए किसी कष्ट या व्याधि के समान था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, मधुकर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो मधुकर शब्द का प्रयोग यहाँ पे जो है ना श्री कृष्ण के लिए किया गया है, क्योंकि वो मधुकर थे, माने एक प्रकार के ऐसे आकर्षण थे या मीठे थे जिसके भक्ति में श्री कृष्ण डूबी हुई थी। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे चलते हैं कि गोपियाँ क्या प्राप्त करना चाहती हैं। तो गोपियाँ न तो श्री कृष्ण का धन प्राप्त करना चाहती हैं, न उद्धव का योग प्राप्त करना चाहती हैं, न ही बांसुरी। वो केवल और केवल अपना मन प्राप्त करना चाहती हैं, क्योंकि वो उनका मन जो है उनके बस में नहीं है, वो मन जो है श्री कृष्ण के अधीन हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, कवि के अनुसार गोपियों का स्वभाव कैसा है? तो कवि के अनुसार गोपियों का स्वभाव न तो चतुर है, न ही निर्दयी है, न ही घमंडी है, बल्कि भोला है, है ना। गोपियों का स्वभाव क्या है? भोला है।
अब क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं, जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है। तो उद्धव के व्यवहार की तुलना जो है ना कमल के पत्ते से की गई है, क्योंकि श्री कृष्ण के पास में रहने पर भी उनके ऊपर श्री कृष्ण के भक्ति का असर नहीं हुआ है, जिस प्रकार कमल के पत्ते पर पानी का असर नहीं होता है। तो आशा करता हूँ मेरे इस MCQ से आप लोगों को सूरदास के जो पद हैं उसमें term 1 के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए और अगर पसंद आता है तो सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो देखने के लिए हमेशा की तरह आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.